बिहार की सरकार ने तमाम शिक्षकों को मिड डे मील के बोरे बेचने का निर्देश दिया है, जिसके बाद सियासत शुरू हो गई है। बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि नीतीश कुमार ने शिक्षा का बंटाधार कर दिया है, अब शिक्षक जो हैं वो बोरा बेचेंगे। हमारे साथ JDU के वरिष्ठ नेता हैं और विधान पार्षद हैं रामेश्वर महतो। रामेश्वर जी, शिक्षा विभाग का जो फरमान है कि अब टीचर जो है बोरा बेचेंगे, आपको नहीं लगता कि शिक्षक पढ़ाने के बजाय अब बोरा बेचेंगे?
देखिए, ऐसा है कि विपक्ष जो भाजपा है खास करके, उन लोगों के पास कोई मुद्दा नहीं है बिहार के विकास को लेके, और केंद्र में उनको मौका मिला पिछले नौ साल में, वो कहीं भी कुछ कर नहीं पाए, फेल रहे और झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ पे उनका जो है पूरा इवेंट आधारित है। जहां बोरा बेचने की बात है, इसको बहुत ही हाईलाइट कर रहे हैं, इवेंट की तरह ले रहे हैं कि बोरा बेचने के लिए कहा जा रहा है मास्टर को। ये कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। अगर पदाधिकारी ने या विभाग ने आदेश दिया है कि मिड डे मील में जो बोरा आता है वो बिक के उसमें जो पैसा है वो स्कूल में जमा हो जाए, तो इसको कोई बहुत बड़ा बढ़ा चढ़ा के कि मास्टर दिन भर बैठ के कोई रोड पर सब्जी की तरह छान के थोड़ी ना बोरा को बेचना है। वहां तो कोई ना कोई वो स्टाफ होगा, उनको कह देना है कि भाई इतना बोरा महीने में आता है, इतने रेट के हिसाब से इतना अमाउंट स्कूल के खाते में जमा हो जाए। कोई आदमी आएगा, वो स्कूल से आके खरीद के ले जाएगा, पैसा दे जाएगा। उसमें मास्टर जी, हेड मास्टर जी को कहाँ छान के बेचना है रोड किनारे। तो ये तो भाजपा के लोगों को मुद्दा नहीं होता है कोई विकास का, तो इस तरह के बातों को लेके इवेंट करके और उसको चलाते हैं। तो इससे वो कुछ जनता पे और टीचर हमारे जो, जो भी हमारे शिक्षक और हेड मास्टर स्कूलों को, वो भली भांति समझ रहे हैं कि भाजपा के लोग उनको भड़काने का काम कर रहे हैं सरकार के खिलाफ। वो भड़कने वाले नहीं है, उनको पता है कि सरकार ने उनके लिए जो कुछ किया है और आगे सरकार नीतीश कुमार ही करेंगे, वो लोग संतुष्ट है, कोई इन लोगों को भड़काने से भड़कने वाला नहीं।
आपको लगता है कि बोरा बेचने में भी घोटाला हो रहा था, इसको लेकर सरकार ने फैसला लिया है?
मेरा कहना है कि अकाउंटेबिलिटी बहुत जरूरत होता है किसी भी चीजों के लिए। तो अगर हमारे पास दो सौ बोरा आया और दो सौ बोरा के हिसाब से सरकार ने एक अमाउंट सेट कर दिया, फिक्स कर दिया, तो आसान हो गया स्कूल के लिए भी, टीचर के लिए भी, लोगों के लिए भी, पारदर्शिता हो गई, एक अकाउंटेबिलिटी हो गया कि पाँच सौ बोरा आया तो पाँच सौ बोरा बदला, इतना रुपया खाता में स्कूल का जमा हो गए। और वो पैसा कोई सरकार यहाँ नहीं मांग रही है, वो तो स्कूल के विकास के लिए खर्च होना है। तो इसलिए बेमतलब का उन लोगों का मुद्दा है, कोई मुद्दा है नहीं।
अच्छा, बीजेपी के नेता कह रहे हैं कि बिहार में अपराध का ग्राफ बढ़ा है, लगातार आपराधिक घटनाएं घटी है। पूर्व के जो अध्यक्ष हैं संजय जायसवाल, वो कह रहे हैं कि बिहार की हालत पाकिस्तान जैसी हो गई है। आपको क्या लगता है?
देखिए, भाजपा के लोगों का एजेंडा जो है, पॉलिटिकल एजेंडा, वो है ही हिंदू, मुस्लिम, इंडिया और पाकिस्तान। इसके अलावा उनको कुछ समझ में आता ही नहीं है। उनसे पांच विकास का काम पूछ लीजिए कि बिहार के लिए क्या किया है, तो उनको पता ही नहीं है। तो एक्चुअली में है क्या कि बिहार में जो कहते हैं कि बहुत ग्राफ बढ़ गया है अपराध का, तो पूरे देश के मैटर को उठा लें और फिर देखें कि बिहार कितने नंबर पे आता है, फिर बोले, तो वो तो कंपैरिजन करेंगे नहीं। पूरे बिहार के नेता अल बल जब मन में जो आता है बोलते रहते हैं। लेकिन आप देखिए कि मणिपुर में इतना बड़ा घटना घटा, बेटियों के साथ इतना आपत्तिजनक चीजें हुई। आज आप देखें कि अभी भी मणिपुर देश से डिस्कनेक्टेड है। अभी वहां तक, अभी तक जो है वहां पे नेट नहीं चल रहा, कितनी प्रतिबंध लगे हुए हैं लोगों पे, तो वहां पे लोग नहीं बोलेंगे। आप देखेंगे मध्य प्रदेश में एक आदिवासी युवक के ऊपर पेशाब कर दिया इनके पार्टी के लोग, उन वो उसके ऊपर नहीं बोलेंगे। ये लोग बोलेंगे कहां? जहां इनकी सरकार नहीं होती। हरियाणा में, मेवात में कितना बड़ा हंगामा कर दिया इन लोगों ने पिछले दिनों, उस पर लोग नहीं बोलेंगे। तो इन लोगों को कोई मुद्दा नहीं। और एक और बात यह है, भाजपा में खास करके बिहार में जो भाजपा के नेता लोग हैं वो मुख्यमंत्री जी को ज्यादा टारगेट करते हैं। उनका ऐसा मानना है उनके पार्टी के लोगों का कि जो नीतीश कुमार पर ज्यादा बोलेगा उनको ज्यादा तवज्जो मिलेगा, उनकी प्रमोशन हो जाएगी, उनको जगह मिल जाएगा। तो अपना जगह पाने के लिए नेता नीतीश कुमार के खिलाफ जो मन में आता है लोगों को, लोग बोलते रहते हैं।
बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि नीतीश कुमार दिल्ली जाते हैं लेकिन दिल्ली में उनको भाव नहीं मिलता।
नीतीश कुमार के बारे में बीजेपी के लोग क्या बोलेंगे? नीतीश कुमार जी ने पिछले 18 साल में बिहार में जो राजनीति का एक व्यवस्था खड़ा कर दिए, राज्य के विकास का जो एक ग्राफ ला के खड़ा कर दिए, वो भाजपा के लोग देश में 9 साल राज करने के बाद सोच भी नहीं सकते, करना तो बहुत दूर की बात हो गई।
नहीं, सम्राट चौधरी कह रहे हैं कि बीजेपी के कृपा पात्र से जो है नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बने, अटल जी के कृपा पात्र से नीतीश जी जो है मंत्री और मुख्यमंत्री बिहार के बने।
देखिए, जब, जब एनडीए में माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी 99 में जब ज्वाइन हुए थे, जब साथ में काम करने का बात हुई थी, उस वक्त भाजपा का क्या था जमीनी स्तर? बिहार में क्या भाजपा के लोग भी थे? और केंद्र में कितने सांसद थे भाजपा के? एक, दो। तो ये लोग कहते हैं, लेकिन इनको सोचना चाहिए कि नीतीश कुमार जैसे लोगों के वजह से ही भाजपा का कमेटी बन पाई और भाजपा में लोग आ पाए। भाजपा था कहां बिहार में? भाजपा तो था ही नहीं। और मैं कहना चाहता हूं कि नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में, इन्हीं के मार्गदर्शन में बिहार से ही जो अभियान शुरू हुआ है देश के लिए, भाजपा मुक्त देश बनने का अभियान शुरू हो गया है। और यही माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के ही यही सूत्रधार हैं उस कार्यक्रम के, जिसको इंडिया बनाए हैं महागठबंधन से। और अगला बॉम्बे में जो भी मीटिंग होगी उसके बाद तो इनको और खलबली मचेगा। इन लोगों को सिर्फ इस बात की तकलीफ है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने बिहार में इनको सत्ता से बेदखल कर दिया, बस उसका दुख है। तो दुख किसी न किसी बहाने अपना बयान करना, वो बयान कर रहे हैं।
बिल्कुल, आज JDU के विधान पार्षद हैं, वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाया है। साफ तौर पर उन्होंने कहा है कि बीजेपी के लोग इसलिए बौखला गए हैं क्योंकि सत्ता से उनको बेदखल करने का काम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया है। और अगली जो बॉम्बे में होने वाली बैठक है उस बैठक में सीट को लेकर भी फाइनल हो जाएगा। तमाम विपक्षी दलों की एकजुटता सामने आ रही है, जिससे बीजेपी में बेचैनी बढ़ गई है। कैमरामैन श्याम के साथ अनिश कुमार, kashish news, patna.